अस्सलाम वालेकुम, welcome to Punjab Educators. Dear students, आज हम क्लास फ़र्स्ट ईयर के चैप्टर नंबर वन के lecture नंबर 8 के पार्ट वन के अंदर Pointing Devices को डिस्कस करने वाले हैं। आइए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। Pointing devices एक ऐसी इनपुट डिवाइस को कहा जाता है जिसकी मदद से आप अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर नज़र आने वाले पॉइंटर को कंट्रोल करते हैं। पॉइंटर एक छोटा सा सिंबल होता है जो एरो की शेप का आपको कंप्यूटर स्क्रीन पर नज़र आता है, जिसकी मदद से आप कोई सिलेक्शन करते हैं। टेक्स्ट हो, इमेज हो, आइकन वगैरह, उन सबको आप पॉइंटर की मदद से ही सिलेक्ट करते हैं। पॉइंटर ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस के अंदर ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। वो ऑपरेटिंग सिस्टम जिसके अंदर आप कमांड और ऑप्शंस वगैरह को आइकन, बटन और मेन्यू की सूरत में स्क्रीन पर देख रहे होते हैं और उन पे आपने क्लिक करना होता है, जैसा कि माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ एक graphical user interface operating system है। Dear students, important pointing devices में mouse, trackball, pointing stick, touchpad, touch screen, light pen, digitizer या इसको हम ग्राफिक टैबलेट भी कहते हैं, जॉयस्टिक और पेन बेस्ड सिस्टम शामिल हैं। आइए अब हम इन सबको एक एक करके डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे, लेकिन इनमें से कुछ हम इस लेक्चर में और बाकी नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। तो डियर स्टूडेंट, सबसे पहले हम बात करते हैं माउस की। माउस सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली पॉइंटिंग डिवाइस है। ये एक छोटी सी हल्के वजन की डिवाइस है। इसको आप अपने कंप्यूटर से वायर के साथ या बिना वायर के यानी ब्लूटूथ या वाईफाई से कनेक्ट कर सकते हैं। माउस की मदद से कंप्यूटर स्क्रीन पे पॉइंटर को कंट्रोल किया जाता है। आप इसको फ्लैट जगह पे रख के मूव करते हैं, जिससे आपका पॉइंटर स्क्रीन पे मूव होता है। माउस को ग्राफिक एप्लीकेशन के साथ इस्तेमाल किया जाता है। माउस पे दो या तीन बटन्स होते हैं जिनकी मदद से आप मुख्तलिफ टास्क परफॉर्म कर सकते हैं, जैसा कि किसी फाइल को सिलेक्ट करना या किसी प्रोग्राम को स्टार्ट करना वगैरह। कुछ माउस में स्क्रॉलिंग व्हील भी फ्राहम किया जाता है जो कि माउस के ऊपर वाली जानिब लगा होता है। जैसा कि कोई बड़ा डॉक्यूमेंट को देखने के लिए आप उसके अंदर व्हील को इस्तेमाल करते हैं। आप व्हील को ऊपर नीचे मूव करते हैं जिससे डॉक्यूमेंट ऊपर नीचे मूव होता रहता है। इसी तरह आप फेसबुक चलाते हैं तो उस वक्त भी आप स्क्रॉलिंग व्हील को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। ट्रेडिशनल माउस में एक बाल लगी हुई होती थी जो कि माउस की सतह के नीचे की जानिब लगी होती थी। इस बाल की हरकत से पॉइंटर की हरकत को कंट्रोल किया जाता था, लेकिन आजकल ऑप्टिकल माउस का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। उसमें बॉल की बजाय पॉइंटर को कंट्रोल करने के लिए लाइट की रिफ्लेक्शन का इस्तेमाल किया जाता है। आइए अब हम बात करते हैं Pointing Devices में trackball की। डियर स्टूडेंट्स, trackball भी बिल्कुल माउस की तरह ही होती है, बस फ़र्क सिर्फ इतना है कि ट्रेडिशनल माउस में बॉल नीचे की तरफ लगी होती थी, जबकि trackball में रोटेटिंग बॉल ऊपर की तरफ लगी होती है। अब इस बॉल को मूव करते हैं तो स्क्रीन पे पॉइंटर मूव करता है।
माउस में हम पूरे माउस को मूव करते हैं, जिसकी वजह से माउस के लिए ज़्यादा जगह चाहिए होती है, जबकि trackball में सिर्फ ऊपर वाली बाल को मूव करते हैं और पूरी डिवाइस को मूव नहीं करना पड़ता, इसलिए ये कम जगह घेरती है। इसमें माउस की तरह से ही बटन्स प्रोवाइड किए गए होते हैं जो कि माउस की तरह ही क्लिक और डबल क्लिक का काम करते हैं। trackball के बाद अब हम नेक्स्ट पॉइंटिंग डिवाइस touchpad की बात करते हैं। स्टूडेंट्स, touchpad एक सीधी और छोटी जगह होती है जिस पे आप अपनी फिंगर को मूव करते हैं तो पॉइंटर मूव करता है, और माउस की तरह touchpad पर भी आपको दो बटन प्रोवाइड किए जाते हैं जिनकी मदद से आप क्लिक या डबल क्लिक कर सकते हैं। जो काम आप माउस की मदद से करते हैं वही सेम काम आप touchpad की मदद से भी कर सकते हैं। आमतौर पर touchpad लैपटॉप कंप्यूटर के साथ लगी हुई होती हैं, लेकिन आप इसको डेस्कटॉप कंप्यूटर के साथ भी लगा सकते हैं। इसके अलावा touchpad कीबोर्ड भी मार्केट में अवेलेबल हैं जिनमें न्यूमेरिक कीज़ की जगह पे touchpad मौजूद होता है। touchpad को ट्रैक पैड भी कहा जाता है। अब हम नेक्स्ट पॉइंटिंग डिवाइस की बात करते हैं जो कि touch screen है। डियर स्टूडेंट्स, touch screen एक टच सेंसिटिव डिवाइस को कहा जाता है। टच सेंसिटिव डिस्प्ले से मुराद एक ऐसा डिस्प्ले है जिसकी मदद से ना सिर्फ आपको चीज़ें स्क्रीन पे नज़र आती हैं, बल्कि जब आप इसको टच करते हैं तो स्क्रीन इस चीज़ को सेंस कर सकती है और उस टच की बेस पे आप इंस्ट्रक्शंस जारी करते हैं। touch screen को आप फिंगर के साथ भी यूज़ कर सकते हैं और स्टाइलस के साथ भी यूज़ किया जा सकता है। स्टाइलस एक ऐसी डिवाइस है जो स्पेशल इसलिए बनाई जाती है कि touch screen को इससे इस्तेमाल किया जा सके। आजकल मल्टी touch screen बहुत पॉपुलर हो रही हैं, यानी एक से ज़्यादा जगह पे टच करें तो वो इजीली सेंस कर सकती है। मसलन जब आप स्क्रीन पे दोनों फिंगर्स रख के मुख्तलिफ सिमत में मूव करते हैं तो इमेज जूम इन हो जाती है, यानी इमेज बड़ा हो जाता है। इसी तरह से अगर आप फिंगर को एक दूसरी डायरेक्शन में यानी एक दूसरे के पास लेके आएँ तो इमेज जूम आउट यानी छोटी हो जाती है। touch screen आजकल मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप और डेस्कटॉप में भी बहुत कॉमन हो चुकी है। इसके अलावा एटीएम मशीन्स जो कि आपको बैंक्स के बाहर नज़र आती हैं, जिनसे आप कैश निकलवाते हैं, उनमें भी इनको इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा सेल्फ चेकआउट में touch screen का इस्तेमाल बहुत कॉमन है। सेल्फ चेकआउट से मुराद ये है जब आप किसी जगह पे शॉपिंग करते हैं तो आपको कैशियर को अपना सामान नहीं देना पड़ता, बल्कि वहाँ पे touch screen लगी होती है, वहाँ जाके आप उस प्रोडक्ट को स्कैन करते हैं और डिटेल एंटर करते हैं और अपने कार्ड की मदद से पेमेंट करके वहाँ से बाहर आ जाते हैं। डियर स्टूडेंट्स, बाकी के जो इनपुट डिवाइसेस हैं वो हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अल्लाह हाफिज़।